Jai mata di friend, welcome back to Sri Ambika ji all in one. कैसे हैं आप? I hope you are doing good and me perfectly fine. Start करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो होने वाला है एक्ने पिंपल और उनके निशान। वैसे आज मैं अकेले नहीं हूँ, कुछ और लोग मेरे साथ हैं, बट आपकी पूरी अटेंशन मुझ पर होनी चाहिए, उनको आपको इग्नोर करना है। जी हाँ, मैं हमेशा ऊपर मैं अपना वीडियो शूट करती हूँ, आपको पता ही है। लेकिन जैसे आज मैं ऊपर आई, मैंने गेट खोला तो मौसम बड़ा मस्त वाला हो रहा था, तो मुझे लगा मैं यहीं बैठ जाती हूँ। आप देख रहे हो मैं आउटसाइड में ही हूँ। और जैसे मैंने गेट ओपन किया तो कुछ मक्खी मच्छर मेरा साथ देने के लिए आ गए, तो बीच बीच में वो आते रहेंगे, तो प्लीज उनको इग्नोर करिएगा और वीडियो पे ध्यान दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इजी से 3 स्टेप आपके साथ शेयर करूंगी जिनको आपको फॉलो करना है और कुछ बहुत जरूरी टिप्स। अगर आप वाकई में चाहते हैं कि जो आपके एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम है वो खत्म हो जाए तो प्लीज ये टिप्स जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो इंग्रेडिएंट मैं यूज करने वाली हूँ वो 100% नेचुरल है, हर्बल है, आपके पैसे भी नहीं खर्च होने वाले हैं और आपके जो एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम है और उनके जो निशान है वो 100% खत्म हो जाएंगे। मुझे पता है आप जिस ट्रस्ट के साथ में वीडियो देख रहे हैं कि आपको इस प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा, तो डेफिनेटली आपका ट्रस्ट ब्रेक नहीं होगा और आपको एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। तो now let's have a look. इस पैक को बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ नीम और तुलसी की पत्तियाँ, और इन दोनों में ही मेडिसिनल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो कि एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम को बहुत जल्दी से ठीक करती हैं। और नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ मुल्तानी मिट्टी को मैंने पानी में भिगो के रखा हुआ है। इसका एक पाउडर फॉर्म में भी आता है, आप वो भी ले सकते हैं। 10 से 15 मिनट में इसका बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। एंड मैंने यहाँ पर लिया एलोवेरा जेल। तो मुल्तानी मिट्टी में हम मिक्स करेंगे तुलसी की पत्ती, एलोवेरा जेल और नीम की पत्ती का एक पेस्ट बना के। आपके पास अगर एलोवेरा जेल फ्रेश नहीं है तो आप ये वाला कोई भी मतलब किसी भी अच्छे ब्रांड का एलोवेरा जेल आप ले सकते हैं। बाकी बची हुई जो पत्तियां हैं इसका हम Toner रेडी करेंगे। चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। नीम और तुलसी का पैक रेडी है और हम सबसे पहले बनाएंगे फेस वॉश, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है कर्ड यानी कि दही, और अब मैं इसमें मिक्स करूंगी ये जो हमारा पेस्ट है नीम और तुलसी का, और इसी से हमें अपना फेस क्लीन करना है। तो ये हमारा फेस वॉश रेडी है और आपको इसी से अपना फेस क्लीन करना है। साबुन का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, या फिर आप फेस वॉश यूज़ करते हैं तो अपने फेस वॉश में आप थोड़ी सी ये नीम का पेस्ट मिलाएंगे, तब आप अपना फेस क्लीन करेंगे इससे। फ्रेंड, स्टेप नंबर 1 में हमने दही, नीम और तुलसी की पत्ती से अपना फेस क्लीन कर लिया। अब इसको मैं वाटर से वॉश कर लूंगा। और आप सभी जानते हैं कि नीम और तुलसी की पत्तियों में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी है और एक्ने पिंपल के लिए तो मतलब रामबाण इलाज है। तो फर्स्ट स्टेप यहाँ पे कंप्लीट होता है। मूव ऑन करते हैं हमारे सेकंड स्टेप की तरफ। मैं फेस वॉश करके आती हूँ। इस नीम Toner को बनाने के लिए हमें जरूरत होगी 1 गिलास पानी की, नीम के पत्ते और 2 विटामिन ई के कैप्सूल। ये 1 गिलास पानी में मैंने नीम के पत्ते डाल के रखे हैं और हम इसको जब तक बॉईल करेंगे जब तक ये हाफ ना रह जाए। जब ये हाफ रह जाएगा तो हम गैस बंद कर देंगे। अब देखिए ये बिल्कुल हाफ रह गया है और कलर देखिए ग्रीन हो गया है ना। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे।
हमारा Toner रेडी है, बस हमें इसमें मिक्स करने हैं विटामिन ई के ये कैप्सूल।
और अब मैं इसे एक स्प्रे बोतल में स्टोर करके रख लूंगी और ये 10 से 15 दिन तक बिल्कुल भी खराब नहीं होता।
मैंने अपना फेस क्लीन कर लिया है। अब हम मूव ऑन करेंगे स्टेप नंबर 2 की तरफ, जहां हमने Toner रेडी किया था। इस Toner को कैसे यूज करना है, सिंपल आपने स्प्रे करना है अपने फेस पे और 1 से 2 मिनट के लिए छोड़ देना है। फ्रेंड्स, आपको ध्यान ये रखना है कि आपको ये दोनों स्टेप 2 टाइम करने हैं। दिन में 2 बार इसी फेस वॉश से जो आपने बनाया है उससे अपना फेस क्लीन करना है और उसी Toner को 2 टाइम अप्लाई करना है। अब हम मूव ऑन करेंगे स्टेप नंबर 3 की तरफ, जहां हम एलोवेरा जेल को यूज करेंगे एज अ मॉइस्चराइजर। और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसमें some drop coconut oil mix कर सकते हैं। और मैं आपको हमेशा बताती हूँ, आपको वर्जिन कोकोनट ऑयल यूज करना है, वो स्पेशली फेस के लिए होता है। 4 to 3 drop काफी होंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स कीजिए और अपने फेस पे अप्लाई कीजिए। फ्रेंड्स, आपको हमेशा ध्यान रखना है, आप जब भी कोई भी क्रीम या मॉइस्चराइजर अप्लाई करते हैं तो आपके जो स्टेप है वो अपवर्ड सर्कुलर मोशन में होने चाहिए, बिल्कुल इस तरह से। ये बहुत ही बेसिक चीजें होती हैं जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आप गलत स्टेप फॉलो करते हैं तो इससे आपकी स्किन में रिंकल फाइनलाइज की प्रॉब्लम हो सकती है। अंडर एरिया में जब भी कोई क्रीम अप्लाई करते हैं तो हमेशा रिंग फिंगर का यूज कीजिए, because इसमें सबसे कम प्रेशर होता है और यहाँ की स्किन बहुत ज्यादा पतली होती है। यहाँ पे जितना कम प्रेशर आप अप्लाई करेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। हमारा जो लास्ट स्टेप है वो हमने जो face pack बनाया है, चलिए देखते हैं उसको कैसे यूज करना है और वीक में कितने टाइम यूज करना है। Now face pack बनाने के लिए हम मुल्तानी मिट्टी को नीम और तुलसी के पेस्ट में मिक्स करेंगे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप ग्लिसरीन या फिर कोकोनट ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपको ड्राइनेस फील नहीं होगी। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो सिंपल आप मुल्तानी मिट्टी मिलाइए और आपका पेस्ट रेडी है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टाइमिंग की मैं बात करूँ तो आपको हमेशा कोशिश ये करनी है कि आप इसको इवनिंग में या रात में सोने से पहले अप्लाई करें तो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि इससे ला के आप बाहर ना जाएं तो उसके रिजल्ट आपको ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। तो आपको हमेशा नाइट में इसको अप्लाई करना है। वीक में 2 टाइम आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। वैसे मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि कोई भी face pack बहुत ज़्यादा अप्लाई नहीं करना चाहिए। हफ्ते में 2 से 3 बार face pack लगाना काफ़ी होता है, लेकिन आपको एक्ने पिंपल की ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इस पैक को अल्टरनेटिव डे यानी कि एक दिन छोड़ के भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन बस कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है कि कभी भी एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम होती है उस टाइम में स्पेशली अपनी स्किन को रब ना करें, बहुत ही जेंटली आपको लगाना है और जेंटली रिमूव करना है। चलिए देख लें इसको कैसे लगाना है और कैसे रिमूव करना है। आपको भी इस पैक को इसी तरह से अपने फेस पे अप्लाई करना है, थोड़ी थिक क्वांटिटी में, आपको ज्यादा क्वांटिटी में लेना है और इसको हम रखेंगे 15 टू 20 मिनट। जैसे ये ड्राई होता है इसको हम वॉश कर देंगे पानी के साथ में। आप कोई भी face pack जब लगाते हो उसको बहुत ज्यादा ड्राई ना होने दें। आपको लग रहा है कि ये बहुत जल्दी ड्राई हो रहा है, कोई भी face pack है तो उस पर आप थोड़ा सा अपने हाथ गीले करके उस पर पानी से इसको आप गीला कर सकते हैं।
एंड जैसे ये ड्राई होता है वॉश करके मिलती हूँ आपसे। 20 मिनट के बाद जब ये ड्राई हो चुका है तो आपको इसको कैसे रिमूव करना है, आपको अपने हाथों को गीला करना है और सबसे पहले इसको एकदम गीला कर लेना है, क्योंकि एक्ने पिंपल है तो बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं करना है कि जिससे आपका जो पिंपल है उस पर वो मतलब फूटे या फैले, तो इससे और ज्यादा पिंपल हो सकते हैं ना। तो आप बहुत ही जेंटली बिल्कुल स्लोली स्लोली इस तरह से अपने पैक को रिमूव करेंगे और जहाँ पे पिंपल है वहां पे बिल्कुल आपको मसाज नहीं करनी है, बिल्कुल इस तरह से इसको हटा देना है। और जहां पर पिंपल नहीं है वहां पर आप इस तरह से मसाज कर सकते हैं। आपको एक बार और बता दूं, जहां पर भी आपको पिंपल है वहां पर आपको मसाज नहीं करनी है, सिंपल आपको लेना है पानी से और इस तरह से रिमूव कर देना है, ठीक है। बाकी आपको खाली पिंपल के मार्क हैं तो आप अपने पूरे फेस पे इस तरह से मसाज कीजिए, 1 से 2 मिनट मसाज कीजिए अच्छे से और अपने फेस को आप क्लीन कर सकते हैं। आप जब भी अपना फेस क्लीन करते हैं तो आपको ध्यान रखना है, आपको इस तरह से रब नहीं करना है, आपको सिंपल टॉवल को अपने फेस पे ऐसे रखना है और इस तरह से अपना फेस आपको क्लीन करना है। फ्रेंड्स, नीम और मुल्तानी मिट्टी चेहरे को थोड़ा सा ड्राई बनाती है। अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई है तो मैं आपको बता चुकी हूँ, एलोवेरा जेल में आप कोकोनट ऑयल मिला के लगा सकते हैं या फिर सिंपल आप कोकोनट ऑयल से भी मसाज कर सकते हैं। ऑयली स्किन है तो डेफिनेटली आप एलोवेरा जेल लगा के सो सकते हैं। तो रात में लगाइएगा, हफ्ते में एटलीस्ट 2 बार तो आपको लगाना ही है। बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है तो आप एक दिन छोड़ के भी लगा सकते हैं। कंटिन्यूअसली ऐसा कीजिए, आप देखेंगे 10 से 15 दिनों के अंदर ही अंदर आपकी जो एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। टिप नंबर 1 मेरी ये है कि आपको पिंपल को कभी भी प्रिक नहीं करना, उसको कभी भी फोड़ना नहीं। अगर आप उसको फोड़ते हैं तो वो अंदर और बाहर दोनों की साइड में फूटता है, जिससे क्या होता है बैक्टीरिया तेजी से मल्टीप्लाई हो जाते हैं और आपके चेहरे पे और ज्यादा पिंपल बढ़ जाते हैं। तो ऐसा आपको कभी नहीं करना है। टिप नंबर 2 मेरी ये है कि आपको अपना वाटर इंटेक बढ़ाना है, पानी की मात्रा सही रखनी है। एक अडल्ट के लिए 3 से 4 लीटर पानी की नीड तो होती है, तो उतना पानी आपको पीना है। इससे क्या होता है, आपकी बॉडी हाइड्रेट रहती है और टॉक्सिन्स आपकी बॉडी से बाहर निकलते हैं। तो 50% बीमारियां तो ऐसे ही खत्म हो जाती हैं। तो आपको एक्ने पिंपल हो या ना हो, एक हेल्दी स्किन के लिए, हेल्दी बॉडी के लिए सही क्वांटिटी में पानी पीना बहुत जरूरी है। टिप नंबर 3 ये है कि आपको एटलीस्ट दिन में 2 बार अपना फेस क्लीन करना है। टाइमिंग की अगर हम बात करें तो सुबह मॉर्निंग में और एक बार रात सोने से पहले, क्योंकि आप दिन भर जब बाहर रहते हैं तो पॉल्यूशन की वजह से जो डर्ट एंड डस्ट आपके पोर्स में आ जाती है, आपकी स्किन में आ जाती है, उसको रिमूव करना बहुत जरूरी है। तो ये आप बिल्कुल जरूरी करें और 2 से या 3 बार मैक्सिमम फेस वॉश कर सकते हैं, इससे ज्यादा आपको फेस वॉश नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर चीज अगर आप ज्यादा करते हैं तो उसके नुकसान भी होते हैं। टिप नंबर 4 मेरी ये है कि आपको मेकअप, स्क्रब और साबुन को बिल्कुल अवॉइड करना है। साबुन तो आप वैसे भी जानते हैं कि हार्श केमिकल से बने होते हैं, तो हमारी स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं। स्क्रब की हम बात करें तो एक्ने में तो बिल्कुल भी स्क्रबिंग नहीं करनी चाहिए, उससे आपके इसका जो आपका पिंपल है वो और ज्यादा बढ़ सकते हैं। और मेकअप आपको इसलिए अवॉइड करना है क्योंकि मेकअप से आपके जो स्किन के पोर्स होते हैं वो क्लॉग हो सकते हैं। तो जब आपको एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम हो तो उस टाइम में आप कम से कम मेकअप अप्लाई करें और मेकअप अप्लाई करते हैं तो मेकअप को रिमूव करना बिल्कुल भी ना भूलें, बहुत जरूरी होता है। टिप नंबर 5 मेरी ये है कि आपका फेस टॉवल अलग होना चाहिए। एक कॉटन का कपड़ा ले सकते हैं या आप कोई भी soft टॉवल ले सकते हैं। एक ही टॉवल यूज ना करें अपनी पूरी बॉडी के लिए और फेस के लिए। टिप नंबर 6 मेरी ये है कि आपको धूप में निकलने से बचना है। जब भी आप धूप में जाते हैं तो उससे पहले बहुत जरूरी है या तो आप सनस्क्रीन अप्लाई करें और साथ में कॉटन के कपड़े से अपने फेस को कवर करें, क्योंकि जब एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम होती है तो सन की जो यूवी रेजेज होती हैं वो बहुत ही ज्यादा नॉर्मल भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक हैं और जब हमें एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम होती है तो उस टाइम में तो बहुत ही ज्यादा हार्मफुल होती है। टिप नंबर 7 मेरी ये है कि आपको junk food and fast food को कम्प्लीटली अवॉइड करना है। इससे क्या होता है, ऐसे खाने से आपकी बॉडी में ऑयल प्रोडक्शन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से एक्ने और पिंपल की प्रॉब्लम जो है वो और ज्यादा बढ़ जाती है। टिप नंबर 8 मेरी ये है कि आपको बहुत ज्यादा फेस पे मसाज नहीं करनी है। जब भी आपको एक्ने पिंपल होंगे, आप जो सिंपल आप अपना मॉइस्चराइजर भी लगाते हैं तो उसको बहुत ही जेंटली आपको अप्लाई करना है ताकि आपके जो एक्ने है, पिंपल है, वो बिल्कुल भी रब ना हो। टिप नंबर 9 मेरी ये है कि खाने में चीनी और नमक का कम प्रयोग करें। शुगरी एंड सॉल्टेड फूड का जितना आप कम यूज करेंगे तो आप देखेंगे आपकी स्किन के जो एक्ने पिंपल है वो तो खत्म होंगे ही और साथ में आपकी स्किन में एक नेचुरल ग्लो आएगा। टिप नंबर 10 जो सबसे जरूरी है, आपको अपनी डाइट में शामिल करना है antioxidant, vitamin A and E, omega 3 fatty acid and zinc. और ये सभी आपको हरी सब्जियां, ताजे फल, ड्राई फ्रूट्स, दालें आदि में मिल जाते हैं। तो आप इन सब का सेवन कीजिए और खाने और पानी के बीच में 45 मिनट का गैप हमेशा रखिएगा। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। I hope video आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया होगा। कोई क्वेश्चन या सजेशन तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं। I will see you soon my next video. Be positive, be happy, till then bye bye.